Nagpur के चर्चित महेश उर्फ गमछू लांबट की हत्या में गौरव रगड़े को कोतवाली पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस प्रकरण में गौरव पांचवा आरोपी है। 14 सितंबर की रात गमचू की जूनी शुक्रवारी के गजानन चौक पर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने 15 सितंबर को गमचू की हत्या के सूत्रधार पीयूष उर्फ दद्या मालवंडे, लोकेश येड़ने, वैभव बांते तथा उनके नाबालिग साथी को गिरफ्तार किया था। इसके बाद से ही अजनी निवासी गौरव की खोजबीन की जा रही थी। उसे शुक्रवार को अदालत में पेश करके 21 सितंबर तक हिरासत में लिया गया है। कोतवाली पुलिस तीन से पीयूष उर्फ दद्या तथा उसके साथियों से पूछताछ कर रही है। इस पूछताछ में दद्या कोई भी ठोस जानकारी नहीं दे रहा है। वह गमछू द्वारा विवाद करके धमकी दिए जाने से हत्या करने का बता रहा है। अजनी के कुख्यात अपराधियों के माध्यम से गमचू के हत्या की सुपारी दिए जाने का बता रहे हैं। दद्या अजनी के कुख्यात गैंग के मुखिया से जुड़ा हुआ है। इस मुखिया के साथ ही दक्षिण Nagpur के विवादित बिल्डर से जुड़े हुए हैं। एक जमीन को लेकर बिल्डर का गमचू से भी विवाद चल रहा था। संदेह जताया जा रहा है कि यही विवाद तो शायद गमचू की हत्या का कारण नहीं बना। खैर, गमचू की हत्या का पांचवा आरोपी गौरव रगड़े को गिरफ्तार किया गया है, जिससे अभी क्या जानकारी सामने आती है, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा।